Lord Krishna Naman, my all dear student, my dear student, now we discuss about the nose. The nose सभी जानते हैं नोज के बारे में। The only externally visible part of respiratory system, यानी कि श्वसन तंत्र का केवल दिखने वाला भाग। आपकी भी नाक दिखाई देती है, है ना। Air enter the nose through external nares nostril. नाक में दो नेयर होते हैं जिन्हें नॉस्ट्रिल कहते हैं, छिद्र। The interior of nose consist of nasal cavity divided by the nasal septum. और ये जो इंटीरियर पार्ट की अगर हम बात करें तो नोज जो कंसिस्ट होता है नसल कैविटी, यानी कि अंदर नसल्स के अंदर जो ट्यूब है उसे हम कहते हैं नसल्स कैविटी, और डिवाइडेड बाय, अ, नसल सेप्टम, ये नसल सेप्टम के द्वारा डिवाइड रहती है। आप ढंग से देखिए, नसल कैविटी, फिर नोज, नर्व, अ, बंडल्स, यानी कि यहाँ पे सूंघने की क्षमता जो है इसी के द्वारा, फिर ओल्ड, ओल्फैक्टरी बल्ब इसी के द्वारा पता चलता है, ओल्फैक्टरी नर्व्स, ये सारा का सारा यहीं से सूंघने की आपको क्षमता पता चलती है। ठीक है student, anatomy of nasal cavity की अगर हम बात करें, अंदर की बात करें तो olfactory receptor are located in mucosa on superior surface, सही बात है। ओल्फैक्टरी यानी कि जो आपको सुगंध देते हैं, स्वाद देते हैं। The rest of the cavity is lined with respiratory mucosa, यानी कि यहाँ पर जो कैविटी की लाइन है रेस्पिरेटरी की, यहाँ म्यूकोसा निकलता है। आपको जब सर्दी हो जाती है तो आप बहुत ज़्यादा म्यूकोसा बाहर निकाल देते हैं, याद है आपको, जब छींक होती है तो बहुत सारा म्यूकोसा के ड्रॉपलेट बाहर निकलते हैं। मोस्ट, मोइस्टन एयर, यहाँ पे मोइस्टन एयर भी होती है। ट्रैप्ड इनकमिंग फॉरेन पार्टिकल, अरे जब आप इनहेलेशन करते हैं, बाहर की एयर को अपने अंदर खींचते हैं, तो आपकी ये जो म्यूकोसा है ये बाहरी फॉरेन पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है। अब ये फॉरेन ट्रैप, अ, पार्टिकल क्या-क्या हो सकते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये आपके डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं, वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, एल्गी, या ये कुछ भी हो सकते हैं। ये यहाँ पे क्या किया जाएगा, ये जो आपकी, अ, म्यूकेसा, म्यूकोसा है ये आपको इसको ट्रैप कर लेगी। एनाटॉमी ऑफ नसल कैविटी की अगर हम बात करें तो, अ, lateral wall have projection called conchae, यानी कि यहाँ पर जो लेटरल वॉल है उसे हम कहते हैं कॉन्की। क्या कहते हैं? कॉन्की कहते हैं। इंक्रीज सरफेस एरिया, ये सरफेस एरिया को बढ़ा देता है। Increase air turbulence with the nasal cavity, air की ट्यूबुलेंस को बढ़ा देता है नसल्स कैविटी के अंदर। The nasal cavity is separated from the oral cavity by palate. यहाँ पर नसल्स कैविटी को, अ, ओरल कैविटी से कौन अलग करता है? पैलेट अलग करता है। मैंने आपको बताया था ना, आप अगर खाना खा रहे हैं गलती से वो, आ, नाक के मतलब, अ, विंड पाइप में ना चला जाए, उसके लिए ये आपका जो, अ, पैलेट है उसे रोक देता है। एंटीरियर हार्ड पैलेट, ये बॉन, बॉन की बनी हुई होती है। एंटीरियर हार्ड हार्ड पैलेट ये बॉन की बनी हुई होती है। यहाँ, अ, पैरानसल सिनस की अगर हम बात करें तो डियर स्टूडेंट ध्यान से देखिए हर एक चीज़ को। यहाँ पे फ्रंटल सिनस, सबसे ऊपर की तरफ फ्रंटल सिनस है, एथमॉइड सिनस यहाँ पे हैं, और मैक्सिलरी सिनस ये हैं, स्पेनॉइड सिनस ये हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे। तो cavity within bone surrounding the nasal cavity, यहाँ पे बहुत सारी कैविटियाँ हैं बोन्स की नसल कैविटी के आसपास। तो कौन कौन सी बोन है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे बोन कौन कौन सी है। तो फ्रंटल बोन, फ्रंटल आपका जो माथा है, कौन सी बोन है, फ्रंटल बोन, ठीक है। फ्रंटल रिसेसिस फ्रंटल बोन है, फिर स्फेनॉइड बोन है, एथमॉइड बोन है, मैक्सिलरी बोन है। यहाँ पे चार बोन है आपके इस यहाँ पे हेड में, आगे रेस्पिरेटरी सिस्टम के पास आपके चार बोन है। तो फ्रंटल बोन है, स्फेनॉइड बोन है, एथमॉइड बोन है और मैक्सिलरी बोन है, ठीक है student. Function of para nasal sinus की बात करें तो लाइटिंग द स्कल, यानी कि स्कल को आ, हल्का फील कराता है भाई। Act as resonance chamber for speech, आप इसी की हेल्प से बोल पाते हैं। Produce muscles that drain into nasal cavity, यहाँ पे म्यूकस को आ, नीचे की तरफ हमेशा गिराता रहता है नसल कैविटी में। फेरिंग्स थोरेस, फेरिंग्स क्या है, thorax, throat, pharynx. Muscular passage from nasal cavity to larynx, ये फैला हुआ होता है, मस्कुलर पैसेज होता है पूरा पूरा नसल कैविटी से लैरिंग्स तक फैला हुआ होता है, ठीक है। Three region of pharynx, pharynx के थ्री रीजन होते हैं, nasopharynx, oropharynx, laryngopharynx. Dear student दोबारा से याद करिए, नेसोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, लैरिंगोफेरिंग्स, ठीक है स्टूडेंट। प्यारे विद्यार्थियों, आपके सिलेबस में ये नहीं है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, आप ये मत कहना कि सर ये हमारी बुक में नहीं है, मैं पहले से बता रहा हूँ आपको, मैं यहाँ पर डीप नॉलेज दे रहा हूँ, ये आपके सब्जेक्ट यानी कि सिलेबस में अभी नहीं है, फिर भी आप अपने पूरे दिमाग से समझने की कोशिश करिए। भाई आपका ये रिवीजन है तो रिवीजन में थोड़ा बहुत तो डीप चलता है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पर आपकी जो फेरिंग्स है वो फिर से यहाँ पे थ्री टाइप के हैं, थ्री रीजन है यहाँ पे, नेसोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, लैरिंगोफेरिंग्स, ठीक है student. The the oropharynx and the laryngopharynx are common passageway for air and food. Okay student.